अस्सलाम वालेकुम friend, welcome back to my channel, welcome back to another new video. आज आप लोगों के लिए सिर्फ मैदे और तेल से बनी हुई ये बेकरी जैसा बिस्किट बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही इजी तरीके से आप लोग जो है गैस ओवन में ही इसको बना सकते हैं। इसके लिए माइक्रो ओवन की कोई ज़रूरत नहीं है और तीन में तीन से चार महीने तक आप लोग जो है इसको आराम से स्टोर भी कर सकते हैं। तो वीडियो थोड़ा सा अच्छा लगता हो तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें अपनी फैमिली फ्रेंड में और मेरे चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। तो चलिए ज़्यादा देर न करते हुए वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से एक बात आप लोग ध्यान रखना, बिस्किट की जो रेसिपी है उसको full step by step follow करके देखना, फिर ही आप लोगों का परफेक्ट बनेगा। तो सबसे पहले यहाँ पर जो है अभी मैं सूखा इंग्रेडिएंट्स को सब मिक्स कर लेती हूँ। उसके लिए यहाँ पर जो है मैं दो कप मैदा ले रही हूँ और आप लोग जो है इसको मैदे से ही बनाइए, आटे का इस्तेमाल इस बिस्किट में ना करिए। तो कोई भी जो है मेज़रमेंट आप लोग कप या फिर कटोरी का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर जो है मैं दो कप मैदे का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो सबसे पहले मैदे को जो है बहुत ही अच्छी तरह से छान लेना है। इससे जो है डस्ट वगैरह ऊपर का थोड़ा सा कुछ मोटा रहेगा तो वो ऊपर ही छन्नी में रह जाएगा। अब जो है दो कप मैदे के लिए यहाँ पर एक कप मैं चीनी का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो चीनी को भी मैं अच्छी तरह से छान लेती हूँ, क्योंकि चीनी में भी जो थोड़ा सा मोटापन रह जाता है उसको मैं नहीं डालूँगी, ताकि वो बेक अच्छी तरह से ना होगा तो फिर वो खाते टाइम मुंह में आएगा। तो देख सकते थोड़ा सा जो है मोटे मोटे चीनी है मैं उसको साइड में फेंक देती हूँ। अब जो है इसके अंदर हमको डाल देना है थोड़ा सा नमक। नमक डालने से बिस्किट में जो है एक अलग ही टेस्ट आता है। और उसी के साथ जो है अब इसके अंदर डाल देना है हमको बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा मैं एक चम्मच इस्तेमाल करी हूँ। कोई भी चाय के चम्मच से आप लोग जो है बेकिंग सोडे को एक चम्मच ले लें। बेकिंग सोडे को भी मैंने अच्छी तरह से छान लिया ताकि इसका भी जो मोटापन है वो भी अच्छी तरह से छन जाए। और अब जो है सभी सूखा इंग्रेडिएंट्स को बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर ले। इससे जो है नमक और सोडा जो है बहुत अच्छी तरह से मैदे के अंदर मिक्स हो जाए, ताकि जब हम लोग इसको गूंदेंगे तब जो है एक जगह पे ना गुठली जैसा बन जाए। इसकी वजह से सूखा इंग्रेडिएंट्स को जो है पहले मिक्स करना बहुत ज़रूरी है। अभी जो है वही मेज़रमेंट कप से यहाँ पर मैं एक कप रिफाइंड ऑयल ले लिया हूँ। आप लोग जो है कोई भी फ्लेवर का ऑयल यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें जो है आप लोग जिसमें ज़्यादा फ्लेवर नहीं है, नॉन फ्लेवर जो ऑयल रहता है उसी का इस्तेमाल करना है। तो एक कप ऑयल मैं यहाँ पर इस्तेमाल करूँगी, जितना भी लगेगा वो मैं आप लोग को बाद में दिखा दूँगी। थोड़ा थोड़ा करके जो है ऑयल को लेना है और अच्छी तरह से हल्के हाथों से जो है इनको मिक्स करते जाना है। तो पूरा एक कप नहीं लगता है, एक कप से जो है थोड़ा सा कम लगते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं मैंने आप लोगों को दिखा दिया है। तेल जो है एक कप से भी थोड़ा सा बच गया है, बिल्कुल थोड़ा सा बच गया है, उतना मैं नहीं डालूँगी, थोड़ा सा मैं डाल रही हूँ। अगर आप लोगों का मैदे का बैटर जो है थोड़ा सा पतला लगे तो आप लोग जो है इसमें थोड़ा सा मैदा और भी मिक्स करके बैटर को जो है थोड़ा टाइट कर सकते हैं। इस तरीके का बहुत ज़्यादा जो है आप लोगों को पतला नहीं रखना है, तो उससे जो है ना आप लोग का कुकीज़ जब आप लोग बनाएंगे काटेंगे तो फिर वो अच्छी तरह से शेप्स नहीं बैठ पाएगा।
तो यहाँ पर देख सकते आटे को जो है मैं और थोड़ा सा अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ और इसको अभी साइड में छोड़ देती हूँ पाँच मिनट के लिए। उसके बाद जो है हम लोग कुकीज़ बनाएंगे। यहाँ पर जो है पाँच मिनट हो चुका है और जो है अब इसको जो है बेलना नहीं है, हाथों की मदद से इस तरीके का ही जो है आप लोगों को फैला देना है। और साइड से जो फट रहा है उसको जो इस तरीके से, जिस तरीके से मैं वीडियो में दिखा रही हूँ आप लोग जो है उस तरीके का ही बनाना। बहुत ज़्यादा मोटा बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा मीडियम पतला आप लोगों को जो है बनाना है। तो आप लोगों को मैं जो है मोटाई कितना रखना है वो भी आप लोगों को मैं दिखा दूँगी, फिर देख के आप लोगों को पता चल जाएगा। हाथों की मदद से मैंने बहुत ही अच्छी तरह से देख सकते हैं फैला लिया है। अब जो है आप लोग कौन से भी शेप का जो है आप लोगों के पास कोई भी शेप रहेगा तो आप लोग कट कर सकते हैं कुकीज़ कटर से। अगर आप लोगों के पास कुकी कटर नहीं है तो आप लोग जो है कोई भी ढक्कन से कर सकते हैं। कोई भी आप लोगों का घर में डिब्बे वगैरह का ढक्कन रहता है उससे आप लोग बना सकते हैं। तो जो है आप लोगों का बिल्कुल गोल गोल बनेगा। यहाँ पर जो मैंने हार्ट शेप, स्टार शेप जो जो है मेरे पास शेप्स, फ्लावर शेप, मैं सभी का जो है आप लोगों को कट करके दिखा देती हूँ। सभी का कट कर रही हूँ ताकि बिस्किट जो है बिल्कुल बेकरी जैसा लगे और दिखने में भी और खाने में भी बहुत ही टेस्टी। आप लोग जो अगर इसको बना के किसी भी मेहमानों को चाय के साथ देंगे तो बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि आप लोग घर पे ही बनाए हैं या फिर मार्केट से जो है बिस्किट को लाए हैं। इतना ज़्यादा जो है टेस्टी लगता है। अब जो है एक एक करके जो है निकाल देती हूँ। एक्स्ट्रा पार्ट जो है मैं उसको साइड में निकाल देती हूँ और धीरे धीरे जो है कुकीज़ को मैं निकाल लेती हूँ। बहुत आसानी से निकल भी जाता है, बहुत ही कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं इसका मोटाई भी देख सकते हैं मैंने कितना रखा है। तो जो प्लेट पे आप लोग बेक करेंगे तो उस पर जो मैंने बटर पेपर बिछा दिया है। अगर आप लोगों के पास बटर पेपर नहीं है, नॉर्मल जो पेपर रहता है, जो बुक नोटबुक का जो रहता है उसको जो है लेके उसमें तेल बहुत ही अच्छी तरह से ऊपर नीचे से ब्रश करना है, तो भी आप लोगों का होममेड बटर पेपर बन जाएगा। तो जितना भी बचा हुआ है उन सभी को जो है फिर से मैं इसी तरीके का करते हुए मैं बनाऊंगी, देख सकते हैं। तो सभी बन चुका है। अभी जो है क्या करना है, बिल्कुल बेकरी स्टाइल बनाने के लिए बेकरी में जैसा ऊपर कलर आता है उसके लिए यहाँ पर एग योक ले लिया है मैंने, एक ही लिया हूँ और इसके साथ जो है मैं एक चम्मच चीनी मिक्स करूँगी। इससे जो है कलर बहुत ही अच्छा आता है डार्क। अगर आप लोग वेजिटेरियन हैं, आप लोग नहीं एग का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप लोग जो है दूध में थोड़ा सा चीनी मिला के उसके ऊपर से ब्रश कर सकते हैं। दूध से भी बहुत ही अच्छा कलर आता है। तो थोड़ा थोड़ा करके जो है अभी ब्रश की मदद से मैं जो है पूरा अंडे ऊपर की तरफ से जो है ब्रश कर दूंगी बिस्किट के। तो देख ही सकते हैं ना कितना अच्छा जो है पीला पीला कलर आ रहा है। इसको बेक करने के बाद बिल्कुल ब्राउन कलर हो जाता है। अगर आप लोग के पास माइक्रोवेव है तो आप लोग माइक्रोवेव में भी इसको बना सकते हैं, बहुत ईजिली बनता है। अब दिखने में खूबसूरत होने के लिए इसके ऊपर से मैं तिल लगा दूंगी ताकि ये बिल्कुल बेकरी जैसा लगे, बच्चे देख के ही बहुत ज़्यादा खुश हो जाए।
तो तिल की जगह पे आप लोग ड्राई फ्रूट्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो अभी तक अगर आप लोग आ ही गए हो वीडियो में तो प्लीज़ वीडियो को शेयर भी किया करें और लाइक करें और मेरे चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो यहाँ पर जो है कोई भी मैंने आप लोग बर्तन ले सकते हैं, मैं यहाँ पर कढ़ाई ले लिया हूँ, उसके नीचे जो है नमक डाली हूँ। नमक से स्टीम जो है बहुत ही अच्छा आता है। पहले जो है आप लोगों को दस मिनट तक बहुत ही अच्छी तरह से इसको स्टीम गर्म कर लेना है और उसके बाद जो है बिस्किट का ट्रे को धीरे से जो है बिठा देना है। और फिर जो है बिस्किट का ट्रे को पहले हाई फ्लेम पे पाँच मिनट रखना है। उसके बाद मीडियम लो फ्लेम पे आप लोगों को करीबन पैंतीस मिनट रखता है। टोटली चालीस मिनट जो है बिस्किट बनने के लिए टाइम लगता है। तो चलिए अभी जो है इसको चालीस मिनट तक पकाते हैं, फिर जो है मिलेंगे चालीस मिनट के बाद। चालीस मिनट यहाँ पर हो चुका है और बिस्किट जो एक बार हम चेक कर लेते हैं। सॉरी पैंतीस मिनट हो चुका है यहाँ पर। अभी बिस्किट को जो एक बार मैं चेक कर लेती हूँ। तो देख सकते हैं कितना ज़्यादा खूबसूरत बिस्किट बन के तैयार हो चुका है। थोड़ा सा और डार्क इसको कलर देने के लिए मैं जो है और भी पाँच मिनट इसको जो है इस पर ढक के रख दूँगी, तो और भी डार्क कलर जो है आ जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को बिस्किट की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। अच्छा लगेगा तो लाइक करना, शेयर करना अपनी फैमिली फ्रेंड में और मेरे चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करना। आप लोग वीडियोस देख रहे हैं बट सब्सक्राइब बहुत ही कम कर रहे हैं, तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो देख सकते हैं हमारा बिस्किट बिल्कुल तैयार हो चुका है, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है दिखने में, खाने में भी बहुत ही ज़बरदस्त इसका स्वाद है। सिर्फ दो से तीन चीज़ों में आप लोग जो है इसको बना के तैयार कर सकते हैं। और बिस्किट को जो है गर्मा गर्म बिल्कुल निकालना नहीं है, थोड़ा सा फाइव मिनट इसको छोड़ देना है, उसके बाद ही जो है बिस्किट को निकाल लेना है। देख ही सकते हैं ना, बिल्कुल बेकरी स्टाइल लग रहा है दिखने में और कितना ज़्यादा जो है क्रंची भी बन के तैयार हो चुका है। तो मिलेंगे इसी तरीके का रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़। ऑल फ्रेंड, मेरे चैनल पर और भी बिस्किट की रेसिपी है, देखना चाहते हैं तो ज़रूर से आप लोग एक बार चेकआउट करिए। बहुत ही अलग अलग आटे की बिस्किट से लेके मैदे की बिस्किट तक, सूजी की भी बिस्किट है, आप लोग ज़रूर से चेक करना। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक ज़रूर दे दूँगी आप लोगों के लिए। अल्लाह हाफिज़।